वहाँ पर अगर कोई गेर मुसलिम भाई है तो आपना सवाल कर सकते हैं, मैंक नमबर एक से सिख धर्म में निरो मैं प्रितपाल सिंग सिलिगुडी जाया हूं आपसे जिग्यासा रखता हूं पुछा कि सिख धर्म पुर्रिर जनन में मांता है कि पुछ भू consumer घर्म मांता है आप लेटा ही दिएखर사 आप पहले session से आपने तक्रीर में इसका जवाब दे दिया है लेकिन फिर भी जिग्यासा है तो मैंने पूरा जवाब दिया किस पॉइंट पे जिग्यासा है आपको मैंने कहा पुनर का मतलब नेक्स्ट जनम मतलब बर्थ नेक्स्ट बर्थ इसलाम भी इसमें मानता है कि इस दुनिया के बाद हम नेक्स्ट दुनिया में आएंगे ये वेद कहता है इसमें मुझे कोई डाउट नहीं कोई शक नहीं लेकिन ये जो वुजूद में आया सम्सकारा इसका जिकर वेद में नहीं है ये हिंदू पंडितों ने कहा समस्कारा के बारे में क्यूंके वो ये नहीं समझा सकते थे कि लोग क्यूं गरीब पैदा होते क्यूं लाचार पैदा होते क्यूं कंजनेटल हाट से तो ये नहीं पता होने के वज़े से फिलोसोफी उजूद में आई लिकिन वेद में सिर्फ लिखाए कुन्णर जनम, जो कुरान तो लिखाए कि सिख्धर्म में लिखाये का मुझे कोई तरफ में हैं लिकिन ये मानना कि बर्थ फिर देथ फिर बर्थ फिर देथ फिर बर्थ फिर देथ यह scientifically मुंकिन ही नहीं है I can give you another quotation why it's not possible आप समझ ले ना तो किस लॉजिक पर आप संतुष नहीं है मैं आपसे यह जानना चाता हूँ कि जैसे सिख धरम में यह माना जाता है कि किसी व्यक्ति की मिर्थी हुई है वो कहीं न कहीं फिर जनम लेगा क्या इसलाम इसको मानती है नहीं कहीं न कहीं ने सिर्फ एक जगा लेंगा आखरी नेक्स जिन्दगी और यही सही मानों में वेद में लिखा है पुनर जनम नेक्स जिन्दगी कहीं न कहीं यहां पाइदा हुआ है अमेरिका में कर लेंगा बिल जी किदर भी वेद में ने लिखा है वेद में कहीं नहीं लिखा है ये पंडितों ने अपने तरफ से पेश किया है पुनर जनम जो कुरान में हैं और वेद में हैं उसके मानी नेक्स लाइफ ये हम मानते हैं लेकिन कहीं न कहीं यहां लेंगा ने एक ही जगा आखरत में और क्यूंके scientifically ये लोग जो कहते हैं समस्कारा कि आप अच्छे काम करेंगे तो आप स्वार्ग में जाएंगे अच्छे काम करेंगे तो अगले जनम में आप इनिसान बनेंगे बनाबर कि ने स्वारिग में जाएंगे तो स्वारिग में जाएंगे तो आने के दरवत क्या फिर स्वारिग में रहना अच्छा ना धरती पर क्यों आएंगे फिर कुछ मदब में स्वारिग में जाके फिर वापिस आते अगर स्वर्ग में जाके इनाम मिल गया तो यहां वापिस क्या आते अगर नर्क में गया तो वापिस जिंदगी में आके फाइदा क्या अगर आपको सदा मिल गई तो यहां फिर आपके क्यों कुटा बिल्ली बनते अगर आप देखेंगे, आज दुनिया में क्राइम बरड है क्या खट रहा है बरड़ है आप मानते हैं ना, मैं بھی मानता हूँ ये जो philosophy समस्कारा की अगर बुरे काम करेंगा इंसान तो अगले समें हो बनेंगा अच्छे काम करेंगा तो बनेंगा इंसान, क्राइम जो बर्ड ही है, इंसान की दादाद बर्ड ही है क्या घट रही है, मेरे समझ से तो घटनी चाहिए, लेकिन ये घट रही है, उसका मतब लॉजिक गलत है न आपकी, वारा अपर तो यह लॉजिक है न, आप मान गए तो कबूल करो भी, जो पुनर जनम है, वे में इसलाम में यक्सा है, क्या अगले बाब जियेंगे, एक बार मरेंगे, अगली पार आपका हिसाब किताब होएगा, डे और जज्ज्मिन्ट, और फिर आप हिसाब किताब के हिसाब से, जैसे आपने अमाल किये, जैसे आपने कर्म किये, इस दुनिया में, उस तरीके से आ अब हम चलते हैं माइक नंबर तीन पर वहां पर अगर कोई गयर मुस्लिम भाई मौजूद है तो आपना सवाल कर सकते हैं माइक नंबर तीन से आमें गोतम कुमार शिंगों बोल जी बोश्रा थे कि ऐसे चीज़ उत्तो दिनाजबूर जेला खौरंदी इताना थे कि आम पर उनोचे